Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 11 study of animal type cockroaches. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 7 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होने वाला है। तो फाइनली हमारा ये जो चैप्टर है जो बहुत दिनों से चल रहा था दोस्तों, आज हम इसको कर देंगे टोटली कंप्लीट। तो कुछ इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक्स बचे हुए थे, लास्ट के टॉपिक्स बचे हुए थे, तो इसको भी आज कवर कर लेते हैं एंड पूरा चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। तो सबसे पहले आज जो पढ़ना है हमें वो है दोस्तों रिप्रोडक्शन सिस्टम। अब रिप्रोडक्शन सिस्टम बोल लो, रिप्रोडक्टिव सिस्टम बोल लो, लेकिन किसके बारे में पढ़ना है? अगेन कॉकरोच के बारे में पढ़ना है। तो कॉकरोच के बारे में अगर रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो it is dioecious organism, यानी कि क्या होता है, कॉकरोच जो है इसके मेल और फीमेल जो पार्ट होते हैं, या फिर आप बोल सकते हो मेल एंड फीमेल कैंडिडेट्स जो होते हैं, दोनों अलग-अलग होते हैं। बेसिकली आपने देखा होगा कि ऐसे बहुत सारे आपको ऑर्गेनिजम्स देखने मिलेंगे जिसके अंदर एक ही एनिमल के अंदर आपको मेल एंड फीमेल दोनों ही ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि एक तरीके से वो क्या हो जाएगा, हर्माफ्रोडाइट हो जाएगा। हर्म-, हर्माफ्रोडाइट का मतलब होता है एक ही, अ, ऑर्गेनिज्म के अंदर मेल का भी पार्ट होना, फीमेल का भी पार्ट होना, ठीक है, एक तरीके से तो वो हर्माफ्रोडाइट होता है। लेकिन कॉकरोच क्या होते हैं, डायोशियस होते हैं, यानी मेल अलग होते हैं, फीमेल्स अलग होते हैं, एंड दोनों आपस में जब, अ, एक तरीके से, अ, यूनाइट करेंगे, रिप्रोडक्शन करेंगे, तब जाके उनके बीच में क्या हो जाएगा, आगे का फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होगा। ओके, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, बेसिकली आपको पता है what do you mean by reproduction, that is nothing but the male and female का फ्यूजन होना, ताकि उनके नए जनरेशन आ सके, न्यू वन आ सके, ठीक है। बट उसके लिए क्या चाहिए, मेल चाहिए और एक फीमेल चाहिए, तो दोनों के रिप्रोडक्टिव सिस्टम कैसे होते हैं ये हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अगर हम बात करेंगे तो it consist of a primary and secondary reproductive organs. क्या प्रेजेंट होते हैं दोस्तों, प्राइमरी ऑर्गन्स और सेकेंडरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। और प्राइमरी सेक्स ऑर्गन की अगर हम बात करें तो इसमें होता है मेल गोनैड्स, ठीक है। तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन यानी मेल गोनैड्स, यानी कि आप बोल सकते हो मेल का जो, अ, हॉर्मोन्स हो सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हो गैमेट, जिसको हम लोग बोलेंगे, गोनैड्स का मतलब ये होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टेस्टिस। जिस प्रकार ह्यूमन बींग्स में होते हैं उसी प्रकार यहाँ पे भी टेस्टिस होते हैं जो कि पेयर्ड होते हैं। एंड ये लगभग फोर्थ से लेके सिक्स्थ एब्डोमिनल सेगमेंट जो होता है कॉकरोचेस का, वहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं। और ऑब्वियसली इंसानों की तरह ये भी क्या करते हैं, इट प्रोड्यूस स्पर्म्स, ठीक है। जैसे ह्यूमन बींग्स में स्पर्म प्रोड्यूस होता है, और ये ह्यूमन बींग के बारे में ज़्यादा डिटेल में आप लोग ट्वेल्थ में पढ़ोगे, ठीक है ना। एक कंप्लीट चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन बींग्स करके, उसमें आप पढ़ोगे, काफ़ी मज़ेदार है, बहुत सारे नॉलेज आपको मिलेंगे, क्योंकि आपको पता होना चाहिए रिप्रोडक्शन के बारे में, क्योंकि बेसिकली कहीं ना कहीं एक, एक सर्टन एज के बाद, एक मेच्योरिटी फेज के बाद ये आपको नॉलेज होना बहुत ज़्यादा जरूरी है to live a healthy life, ठीक है ना।
तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कॉकरोचेस के बारे में हमें इतना पढ़ना है क्योंकि सिलेबस का पार्ट है, लेकिन ये हमारे लिए इतना कामगर नहीं है as compare to human beings, क्योंकि हमारे बारे में, हमें हमारे शरीर के बारे में, हमारे इंसानियत के बारे में, हमारे तरीके के बारे में हमें पता होना चाहिए ज़्यादा। तो ये सब चीज़ तो आप पढ़ोगे, लेकिन ये कॉकरोचेस के बारे में सिलेबस में इंक्लूडेड है, that's why we have to learn. तो यहाँ पे जैसे मैंने बोला कि आ, क्या प्रोड्यूस करते हैं, स्पर्म प्रोड्यूस करते हैं and which are carried by the vasa deferentia, ठीक है। नर्व्स होते हैं, वासा डिफरेंशिया नाम का नर्व्स होता है, ह्यूमन बीइंग में भी सेम होता है, जो कि ये स्पर्म को क्या करता है, कैरी करता है, लेके जाता है, ओके। आगे अगर बात करें, यूट्रिकुलर ग्लैंड जो होता है ये बहुत जरूरी ग्लैंड होता है रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स के लिए, and it is present in the six to seven segment. यहाँ पे आप देखोगे तो बहुत सारे क्लियर इमेज नहीं है, लेकिन फिर भी आप देखने की कोशिश करोगे यहाँ पे तो मैंने कुछ मेंशन किया है, तो ये this is the end most part of the cockroach, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे टेस्टिस यहाँ पे आपको दिख रहा है यहाँ पे, एंड बहुत सारे आपको ग्लैंड्स ट्यूब्यूल्स आपको देखने मिलेंगे, जो मैं आपको नर्व्स की बात कर रहा था, जो कि टेस्टिस से स्पर्म कैरी करते हैं, ये वाला पार्ट, ठीक है ना, ये जो दिख रहा है आपको, दिख रहा है आपको ये वाला पार्ट, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वासा डिफरेंशिया, एक नर्व्स होता है। फिर एक इजैक्टुलरी डक्ट होता है जिसमें से जो स्पर्म है रिलीज होता है बाहर, ठीक है। और एक और चीज़ है यहाँ पे अगर हम बात करें तो यूट्रिकुलर ग्लैंड होता है, it is very accessory reproductive gland, and ये छः से सात एब्डोमिनल सेगमेंट्स के बीच में रहता है। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है फैलोमियर, ठीक है। फैलोमियर किधर है आप देखोगे तो ये रहा phallomere, right phallomere, left ventral phallomere. तो ये जो फैलोमियर होता है it is called as the external genitalia of male, यानी कि जैसे ह्यूमन बींग्स में पीनस होता है, ठीक है ना, जिसके वजह से मेल जो है वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम रिप्रोडक्शन कर पाते हैं, ठीक है ना। तो पीनस होता है सेम उसी प्रकार यहाँ पे कॉकरोचेस में उस चीज़ को हम लोग क्या बोलेंगे, फैलोमियर बोलेंगे, एक्सटर्नल जेनिटलिया मेल का, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ओके। तो ये था मेल के बारे में। और वही अगर मैं फीमेल के बारे में बात करूँ, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के, तो अगेन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी प्राइमरी और सेकेंडरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स प्रेजेंट है। और प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो होता है वो क्या होता है, ओवरीज होता है। आप सभी को पता है फीमेल में मेनली क्या होता है, ओवरीज होते हैं, जो कि ओविडक्ट कैरी करते हैं और उसमें ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। सेम इसी प्रकार यहाँ पे भी वही है। एंड इसमें क्या होता है, लगभग पेयर ऑफ लार्ज ओवरीज, बड़े बड़े ओवरीज प्रेजेंट होते हैं, एक, एक तरीके से एग बोल सकते हो, एग सेल्स होता है ना, क्योंकि मेल का स्पर्म होता है, फीमेल का एग सेल्स होता है, दोनों जब यूनाइट करते हैं आपस में, दोनों मिलते हैं, तब जाके जो न्यू जनरेशन है, यानी कि जो आगे का पीढ़ी है वो आता है, ठीक है ना, नया जो ऑफस्प्रिंग है वो पैदा होता है, ठीक है। तो lying lateral in the second to six abdominal segment, तो ये जो ओवरीज प्रेजेंट होता है फीमेल में, ये सिक्स सेकंड से लेकर सिक्स एब्डोमिनल सेगमेंट्स में प्रेजेंट होता है। और हर ओवरी की अगर बात करें, it is form of a group of eight ovarian tubules और ओवेरियोल्स, तो इसमें एट ओवेरियन ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं या फिर ओवेरियल्स बोलते हैं, और हर एक के पास containing a chain of the developing ova, यानी कि ओवम एग जो होता है वो इसके अंदर प्रेजेंट होता है। और जितने भी ओवरियोल्स होते हैं of an ovary open in lateral oviduct, ठीक है ना, जो अलग अलग साइज में, जैसे अलग अलग साइज में इस तरफ इधर, इस तरफ इधर, जैसे फीमेल्स में होता है उसी प्रकार यहाँ पे भी प्रेजेंट होता है। और दोनों आसपास के जो लेटरल ओविडक्ट्स होते हैं ये दोनों कॉमन ओविडक्ट में ओपन होते हैं, जिसको वजाइना बोलते हैं। और सेम जैसे मेल का जो मेन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो था, ठीक है ना, जो तो क्या था आपका, जैसे मैंने आपको बताया था, फैलोमियर, ठीक है ना, यहाँ पे आपको मैंने बताया था फैलोमियर, ठीक है। तो वैसे ही सेम फीमेल्स में जो मेन, जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आप बोल सकते हो, मतलब कॉकरोचेस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, फीमेल्स ह्यूमन बींग्स के बारे में तो हम चर्चा करेंगे ही फ्यूचर में, लेकिन अभी ये आपको याद रखना है। तो वजाइना सेम फीमेल के लिए कॉकरोचेस में हो जाएगा, ठीक है, जहाँ से फैलोमियर और वजाइना का दोनों का क्या हो जाएगा, मिलाप होगा, तब जाके यहाँ पे स्पर्म जो है डिलीवर होगा। तो सेम उसी प्रकार क्या होगा, उसके आगे फर्टिलाइजेशन होगा, आप सभी को पता है fertilization and formation of the ootheca, ठीक है। ऊथीसिया जैसे कि हमारे में ऊसाइड्स होते हैं, वैसे यहाँ पे ऊथीसिया होता है, ठीक है ना। तो मेल एंड फीमेल कॉकरोचेस जो होते हैं, एक जब एक दूसरे के करीब आते हैं, ठीक है, तो मेल का फैलोमियर और फीमेल्स के जो वजाइना जब एंटर होते हैं तो स्पर्मेटोफोर्स जो है वो, यानी कि स्पर्म्स जो है वो ट्रांसफ़र होता है, ठीक है, फीमेल कॉकरोच तक, यानी मेल से फीमेल के अंदर ट्रांसफ़र हो जाता है स्पर्म, एंड जो स्पर्म्स होते हैं वो रिलीज होते हैं from the spermatophore and they reach the spermatotheca, जो फीमेल्स के पास स्पर्मेटोसिया होता है वहाँ तक पहुँचता है। एंड जो एग्स होते हैं वो धीरे धीरे डिस्चार्ज होते हैं, जो भी ओवरीज प्रेजेंट होती है फीमेल के पास, तो अल्टरनेटिवली कॉमन ओविडक्ट से वो पास होते हैं जेनाइटल चैम्बर तक, जहाँ पे वो फर्टिलाइज होते हैं स्पर्म्स के द्वारा। क्योंकि आपको पता है, समझ लो ये एग है तो स्पर्म्स बहुत सारे आते हैं, तो उसमें से एक स्पर्म्स जाके यूनाइट करता है इसको, और ये क्या हो जाएगा, इसके बीच में फिर स्पर्म और एग का क्या हो जाएगा, मिक्सअप हो जाएगा, ठीक है, एंड तब जाके उनके बीच में फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। तो फिर धीरे धीरे क्या होता है, डेवलपमेंट होता है, एग्स का क्या हो जाएगा, डेवलपमेंट होना शुरू हो जाएगा। तो डेवलपमेंट ऑफ एग्स में हम क्या बोल सकते हैं, development is through the nymphal stage, ठीक है ना, एक निम्फल स्टेज होता है। जैसे कि अगर बात करें, बहुत सारे आपने केसेस सुने होंगे जिसमें लार्वल स्टेज होता है, ठीक है ना, लार्वा के फॉर्म में जो ऑर्गेनिज्म होता है, जैसे मच्छर वगैरह का लार्वा स्टेज होता है। लेकिन यहाँ पे कॉकरोचेस में क्या होता है, जो एग्स होते हैं ना वो निम्फल स्टेज से जाते हैं। तो एम्ब्रियोनिक पीरियड जो होता है ये डिपेंड करता है टेम्परेचर के ऊपर और ह्यूमिडिटी के ऊपर भी, यानी कि अगर आपने 24 डिग्री सेल्सियस के आसपास का माहौल है, ठीक है ना, तो उसमें लगभग 58 डेज लग जाते हैं, ठीक है ना, जो डेवलपमेंट फेज जो होता है एग्स का, कॉकरोचेस की अगर बात करें। लेकिन अगर वही 30 डिग्री टेम्परेचर है आसपास का, तो इसमें क्या हो जाता है, 32 डेज में ही काम हो जाता है, ठीक है। मतलब जितना कम टेम्परेचर उतना ज़्यादा टाइम, जितना ज़्यादा टेम्परेचर आप देखोगे उतना कम टाइम लगता है। और उसी प्रकार यहाँ पे एग्स का डेवलपमेंट हो जाता है, और जब भी ये मैच्योरिटी पीरियड खत्म हो जाता है उसके बाद जो कॉकरोचेस के न्यू वन जो रहेंगे, ऑर्गेनिज्म इंडिविजुअल्स रहेंगे, वो दुनिया में बाहर आ जाते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं दोस्तों, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा ये जो चैप्टर है ये होता है समाप्त, टोटली कंप्लीट होता है। इसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि मैंने इंक्लूड नहीं किया है, जैसे कि आप देखोगे कॉमन मेजर्स कि कॉकरोच को रोकने के लिए आप क्या कर सकते हो। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको पता ही है कि हम जो है लाइक डार्क प्लेसेस में साफ़ सफाई रख सकते हैं, घर में अगर क्लीनलीनेस ज़्यादा मेंटेन है तो कॉकरोच डेवलप नहीं होंगे, आसपास पानी जमा होने नहीं देंगे, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो है आप कर सकते हो। अगर क्वेश्चन आते हैं preventive measures of cockroach inside the home, तो ये आप अपने लैंग्वेज में लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और आपको मार्क्स में मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसी के साथ मैं आज का लेक्चर को समाप्त करता हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन था, और भी ऐसे ही सेशन लेकर आते रहेंगे दोस्तों आप लोग के लिए। जब भी हमारा बायोलॉजी का लेक्चर होता है तो आगे के और भी चैप्टर्स, बहुत सारे चैप्टर्स पेंडिंग है हमारा, I know हम थोड़े लैक कर रहे हैं, बट डोंट वरी दोस्तों, आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, हर एक चीज़ हो जाएगा आप लोग का।
बस आपको जो भी चीज़ मिल रहा है आप उसको मन लगा के, ध्यान लगा के पढ़ते रहिए। बहुत सारी चीज़ आगे भी आते रहेंगे, सरप्राइजिंग फैक्टर्स भी आने वाले हैं आगे चीज़ें, तो बस बने रहिए हमारे साथ और इसी प्रकार प्यार दिखाते रहिए। तो the chapter is completed and will start new chapter also in the next lecture. Upcoming lecture जो आएगा उसमें कुछ नया और बेहतरीन चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो एंड ये चैप्टर आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है दोस्तों, यूजफुल लगा है, तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.